फोलोब एक ऐसी चीज है कि हम लोग बहुत धीला करते हैं फोलोब एक ऐसी चीज है कि हम लोग बहुत धीला करते हैं पहुत से लोग फोलोड़ गबता हूं कि कु ilo कि और भर जोड़े से पहले अगर करने चाहिए है डिउक कुष्का act करने से पहले अब और को एक फोर्मुला बताना चाता है 8 by 73 formula राइट सर्थ उस formula का नाम है 8 by 73 उस formula का नाम है सर्थ 8 by 73 formula 8 by 73 formula यह formula क्या बोलता है कि 44% 44% people जो की sales उट काम करते हैं network marketing में काम करते हैं 44% लोग पहली ही rejection को ना समझ लेते हैं और उसके बाद follow up उस आदमी से बंद कर देते हैं 44% लोग पहली ही rejection को ना समझ लेते हैं और उसके बाद उस आदमी को close करना बंद कर देते हैं 44% लोग आरावन यहाँ पर अभी 1.500 आदमी बेटा हैं 44% लोग मतलब की तकरीबन और तकरीबन 55% लोग ऐसे हैं जो कि पहली ही rejection में ना समझ लेते हैं और उसके बाद उस आदमी का follow up करना बंद कर देते हैं 44% के बाद 32% लोग और बचे हुआ ऐसे हैं जो कि दूसरी बारी दो rejection मतलब पहली rejection सह लेते हैं तो दूसरी बार approach कर लेते हैं पर लेकिन दूसरी बार approach करने के बाद जब उनको rejection मिलती है मतलब दुबारा वो बाद भी मना करता है तो फिर उसको उनको लगता है कि अभी आदमी close नहीं होगा उसके बाद 11% लोग ऐसे बसते हैं जो कि तीसरी rejection के बाद close नहीं होते आइड ये भी एक formula है 11% लोग ऐसे हैं जो कि मतलब 2 rejection जेल लेते हैं और तीसरी बार भी closing करने के लिए जाते हैं मतलब कि 2 बार जेल लिया तीसरी बार भी गये closing करने के लिए आइड सर ठीक सर और उसके बाद 11% के बाद अच्छी एग्जेक्टी परसंट बेश किया सब्सक्राइब क्यों कुछ ध्यान है उपको 66 44 32 भी हो गया 32 के बाद 11 भी था 22 के बाद कुछ और था शायद 18 है शायद 18 या 16 है एग्जेक्ट परसंटेज बता रहा है 44 के बाद 26 44 के बाद 26 26 परसंट लोग ऐसे है 26 परसंट 44, 26 कितना हो गया सब एग्जेक्ट फीगर है ये एग्जेक्ट फीगर राइट 70 हो गया रहा है 70 के बाद उसके बाद 22 72 परसंट परसंट 22 उसके बाद 8 परसंट राइट मतलब कि ये ऐसे लोग हैं जो पहरे रिजेक्शन जेलते हैं 44 परसंट लोग एक रिजेक्शन ही जेल पाते हैं बस उसके बाद खतम हो जाता है इनका गाम इसके बाद उस आदमी से फोलोग नहीं करते हैं राइट और उसके बाद जो परसंट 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 लोग ऐसे जो दो रिजेक्शन जेल लेते हैं मतलब कि एक बार जेल के वापिस आते हैं राइट उसके बाद 22 परसंट दो बार रिजेक्शन जेल के वापिस आते हैं आज परतीशत वो लोग हैं, 8% वो लोग हैं, 8% लोग, उनको चाहिए आप एक बार रिजेक्शन करो, 44, 22, और 10, ओके, करेक्ट कर लें सार इसको, करेक्ट कर लें सार इस पोपुलेशन को, मतलब परसेंटेज को, बता रहो मैं, मेरे को भी काफी समय पहले में फार्मॉला बढ़ा दोगे, पहली रिजेक्शन 44, दो रिजेक्शन 22, थ्ली रिजेक्शन 16, और 4 रिजेक्शन 10%, उसके बाद बसके 8 परतीशत लोग, मतलब की 10 परतीशत ऐसे लोग हैं, जो 3 परसेंट, तीन बाद रिजेक्शन जेल गए, यह कम बैक, वोड़ता 4 टाइम ग्रोजिंग, लेकिन 4 पर रिजेक्शन हो जाती है, तो वो उसको दुबारा से छोड़ देते हैं, मतलब की यह एक बार रिजेक्शन से तो बहुत दूर की बार, चार बार, पांच बार रिजेक्शन से फरक निपड़ता, इनको 9 पर रिजेक्शन से फरक निपड़ता, इनको 15 पर रिजेक्शन से फरक निपड़ता, यह लेडर लोग है, क्योंकि इन पता है कि रिजेक्शन एक प्रॉसस है इस बिजेक्शन हो लिए था, इस बिजेक्शन में जो आदमी रिजेक्शन कर रहा है, वो रिजेक्शन वो नहीं कर सकता, इसलिए दे रहा है, वो आपको rejection नहीं दे रहा है, लेकिन बहुत से लोग इसको दिल पे ले आते हैं, कोई हमें कुछ कह देता है तो हम दिल पे ले आते हैं, हरे जी मामा जिने ना अगर दी जी, ठीक, मामा जिने ना अगर दी, तो हम बड़े दिल पे ले आते हैं, जब कि दिल पे ले जाते माली ज़रूरत नहीं है, rejection is the process of this business, right, it is a process of this business, this is, network marketing is a game of rejection, it is a game of rejection, जैसे मैंने पहले बोला, network marketing is a game of education, अब मैं आप भूरा, network marketing is a game of rejection, right, it is a game of rejection, जब तक आपके पास rejections ने आएंगी, जब तक आप आगे नहीं पढ़ेंगे network marketing में, अब यह जो आज प्रतिशत लोग हैं, अब यह माना जाता है कि दुनिया में जितने भी लोग हैं, दुनिया में जितने भी लोग हैं, उसमें से 73% लोग, 73% लोग, पांच से बारा के बीच में close होते हैं, को उनके पास पांच बार अप्रोच करता है, पांच से लेकर बारा के बीच में 73% लोग close हो जाते हैं, इसलिए फॉर्मुला होना 8 by 73, मतलब की इसका मोटा मोटा मतलब यह है कि 8% लोग दुनिया में 73% लोगों की closing करते हैं, यह दुनिया गरूलैमिटब पार्गटिंग का, कि 8% लोग दुनिया में 73% लोगों की closing करते हैं, अब बार-बार follow-up करने से होता क्या, बार-बार follow-up करने से, और पिर कई लोग ये बोलते हैं चलिया तो इतनी बार आ रहा है इतना फूर लोग कर रहा है चल मैं भी करी लेता हूं अब किसका मतलब कहा है आपको आज प्रतीशत में आना है या उसे बाहर आना है आप प्रतीशत में आना चाहते हैं So there is only and only one thing you have to remember सिर्फ एक चीज आपको याद रखनी है वह चीज क्या है कि Network Marketing is a game of rejection It is a game of rejection क्योंकि आप अगर वो आनमी close नहीं हो उस दिर इसका मतलब यह नहीं है कि वो close नहीं होगा इसका मतलब यह नहीं है उसकी determination है उस दिन आपको पैसा ना देनेगी आपके determination उने चीए उससे पैसा निकलवाने की मैं दो अपने आपको पता है कैसे तसली देता हूं मैं आपको एक तरीका बता रहा हूं मैं आपको अपने आपको ये बोल के तसली देता हूं कोई बात नहीं, बेटा, कर ले जितने नखरे करने काम तो में निच्छे करेगा कर ले जितने नखरय करने काम तो निच्छे करेगा अब वो आदमी जितने नखरय करेगा अतना जादा मेरा determination और जादा strong हो जाएगा उसको भूलने नीचे गाम करवाने गा अपने आपे तसलिि देने के लिए इससे बड़िया चीज नहीं हुई कि बेटा जो करना कर तू जितने नख्रे करने अगर साले काम तो मेरे निच्ची करेगा तू आएगा तो आपके और्गिनाइजेशन में ही और सारी जिन्दगी पैसा कमाऊंगा तेरे से अपने लिए सारी जिन्दगी तेरे से अपने लिए पैसा कमाऊंगा मैं क्योंकि नीच्चे काम करेगा तो सारी जिन्दगी कमा कर देगा तो ऐसा की टर्मिनेशन होना चीज आपका इस राव दिन्टर्मिनेशन चुड़ बी कि भाई तू कर ला जितने नख्रे करने हैं काम तो मेरे नीचे ही करेगा और सारी जिन्दगी जब जब काम करेगा तब तक मुझे पैसे देखे जाएगा मतलब सारी जिन्दगी तो मुझे पैसे देखे जाएगा सारी जिन्दगी तरसे पैसे कमाऊंगा अगर तेरा commitment है ना चुड़ना तो मेरा commitment है मैं भी सालेत तेरे से पैसा कम वाँगा सारी जिन्दगी अपनेंगे Only and only this is the thing which will help you in regular follow-up बार-बार follow-up के लिए यही चीज़ा जो आपको help करेगी कितने अची feeling आएगी ना सोचो एक साल बाद, दो साल बाद, धाई साल बाद जब संदीर जी आपने सुचीन चीप को दुबारा जोड़ा होगा तो कैसे feeling आई योगी आपको यो वाली, यो, यो अचा पारस जी भी या तुम भी आगरे डार रहे तो आजी राहो जी, नव मेंगे में चुड़े थे आप अक्षे भी तो चुड़े थे, अक्षे भी तो बहुत समय बाद चुड़े थे ये तो शुआ वाले लोग हैं सारे जिनको हमने प्लान दिया था जुड़े हैं लेकि लोग जुड़ते हैं सब अब दाई साल बाद जुड़ सकते हैं तो तुम तो एक्जाम्पल मन गया, सेक्ट माज होगे तुम तो जब दाई साल बाद जुड़ सकते हैं तो इसका मतलब कभी भी जुड़ सकते हैं लेकिन आपके determination जोड़ने की होनी चीए उससे उसको छोड़ने की नहीं जोड़ने की होने चिए उसको छोड़ने की नहीं अच्छा यह सुझीत जी अए बिस्नस ने कितनी ID क्लोस कर चुक है यह सिल्बर बनने वाले है सिल्बर बनने वाले है, मतलब कि 13 बेर हो चुक है इनके मतलब कि आपको 25 ID का पैसा आ चुक है पच्छीस आईडी मतलब सुजीत जी आये तो संदीव जी तो और यह 25,000 पर आ चुके है तो धाइस सार से बादचीर करते करते हैं इनने 25,000 का चुगाड़ कर लिया अब यह सुजीत जी काम करते रहें कि तो पैसा जाता रहेगा अगर सुजीत जी गत्ती से बन गए चरहें करते हैं गाओनमेंटर बन गए तो डबल गाओनमेंटर हो गया आप इसका मतलब यह है कि आपके सामने यह राइट लेकिन सुजीत जी रडी हूए प्रॉस्पेक्टिंग हुए इंगी देड़ दो ढ़ाई साल से इनकी प्रॉस्पेक्टिंग चल रहे होगी वेड़ दो डाई साह से, ब्रोडकास्ट में से चल देखे, ब्रोडकास्ट में बात्ची चल रही थी, ब्रोडकास्ट तो खार, मैंने बताया आपको एक सिछा तरीका है, अच्छा जो, जब, अभी टाइम कितना हो अवा सुझी जी को, आयो है? दो हफते, दो हफते हैं 25 आर आगे बियां दर, जेखे, सही है, जाई साह को स्पोर्डकास्ट चलता रहा, तो हफते बात फिर 25 आर आ भी जाएं, क्या दिक्कत है, आई जो, आप ये इनको प्रिपेर कर रहे हैं, संदीव ची आप इनको प्रिपेर कर रहे हैं, कि आप उपें क्यारा बिजनस खड़ाओ, हमारा नेचर ओ बिजनस ही ऐसा है, तो इसके आप इस बात को बोल सकते, यह आप इस बात को रेलाइस कर सकते हो, कि कोई बात नहीं बटा तो कर लें कि इनको नकुरे करना तो, आपना नीची करेगा, और मेरा भी कमिटमेंट है, कि करभाएंगा आपको रुपना नहीं है आपको प्लाइन दिखाते रहो दिखाते रहो दिखाते रहो दिखाते रहो सबस्क्राइब अगर आपको फ्लाइन मीन यह वंक्रण सबस्क्राइब कर अदिखाते रहोग। तो आप automatically build हो जाओ गें in automatically उसके वोड़ती है क्योंकि team हो जाती है leadership हो जाती है लेकिन हम आज भी दिखाते है क्योंकि हमारा vision clear है मैं हाज हरोज a plan नी दिखाता पर मैं हफते में दो plan दिखा देता हो उपने बुदके हर रोज एक पर दिखा नहीं पाता क्योंकि सेमिनर्स बना रखे हैं अलग लग जगा पे तो हफते में दो दिखाएता हूं संदीब जी आप भी दिखाएता हो कि ओने एवरेज हफते में दो लास्ट टू वीट्स में संदीब जी के लिए एक भाश होता है 16 लोग है 16 आइडी लोग कितने 6 लोग दो वीग में 6 लोग स्पोंसर कियां संदीब जी ने गजलाइट तो उसके लिए कि लान तर्ट इखाया हूंगे 6 तूड़ इखाया हूंगे अच्छा आप कोई नहीं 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 तो पुराने लोग होंगे हैं ब्रोड कास्ट वागे तो इंपोर्टन है जैसे जैसे आप आगे बढ़ते नहीं एक सर तो 8 by 73 फॉमुला याद रखें और फोलो अप की बात कर लेते हैं कुछ क्लोजिंग की सिंपल तरीके से बात कर लेते हैं तो फोलो अप एंड क्लोजिंग सबसे इंपोर्टन पार्ट है इस विजनस का जितना लुब आप चाता रहेगा उतनी ही असान क्लोजिंग होती रहेगी पहले चीज फोलो अप जो है ना वही पर होना चाहिए जहां पर आपने प्लैन दिया सबसे पहला फोलो अप कहा होना चाहिए वही पर होना चाहिए जहां पर आपने प्लैन दिया है श्क्रिक स्क्रिकाः एख प्रसांग करो सोनी आपाराँव है लख रसविव자 प्रसांग pounds टॉक बडょंसा आपाराँएवा लख रसविश्टार्साइणू लख पुरूबब इसम ठाप सिरफ minutes जबड़ सेदम सुटारे दाप्रसाइद संतो और जब नहीं लोग आते हैं तो उनको सिस्टम पता नहीं होता तो वो कहीं बर क्या गल्दी कर बैठते हैं वो यह बोलते हैं कि कोई बातरी से मैं पैसे ले लुगा क्योंकि मामा जी बोलते हैं किया नमस्तम है और वो दो दिन दिन फिर आते नहीं है मामा जी के या चाचा के या किसी और के वो दो दिन दिन आते नहीं हैं आपके जीचा जी के आपके साले साब के वो दो दिन दिन फिर आते नहीं कभी भी इची द्यान लगना, फिर आपका लंबा फोलॉप शुरू हो जाता है, फिर आप फोलॉप करनी पाते है, क्योंकि रीजन यह होता है कि शुरू शुरू ना आदिम को लगता है, That is the biggest mistake, फोलॉप इसलिए करना है सर, क्योंकि आपको उसको क्लोस करना है, सर, मुझे नहीं पता कि आपको क्या चीज है जो कि आपको फोलॉप करने में मुझबूर करेगी, बट मेरे लिए जो इंपोर्टन चीज है जाट इसमाई रीजन्स तो फोलॉप राइट मेरे को मालूम है कि मैं उसको दे रहा हूँ, पहले चीज मैं उससे ले कुछ नहीं रह करने लगया तो उसकी जिंदगी चेंज हो जाएगी, इसलिए मैं फोलॉप कर सकता हूँ, इसलिए मैंने गौलम मिश्रा से में छे महीने फोलॉप करता रहा हूँ, इसलिए संदीव जी सुझे जिसे फोलॉप करते रहे हूँ, आज भी हमारी ब्रोड कास्ट में बहुत सार यहां पर निकभॉक मार्टिय महाने के पाथ आतमी की फरी में परस्टार्टिय डवलम्यंट होती है, फैनेशल डवलमेंट के लिए आतमी कितने बिस्नेस टार्ट करता है दो चार्ट सा अगला अगर उपे देगा आधमीं दुकान खोल लेता है पार टाइम बेसिस पे या पर शान को जाके जूचने बढ़ायता कभी इस दर कभी उस दर है। तो यहां पर क्या है? तीस जार पर में उसका काम स्कार्ट होता है जहां? तो बना के पैसिव इंकम जन्रेट कर सकता है जो कि वो पुरी जिन्देगी कहीं भी नहीं कर सकता है। इसलिए मैं फोलोग कर सकता हूँ। तो सबसे पहला फोलोग कहा हो वजर? टेबल बे, ओन टेबल अगर टेबल पे फोलोग नहीं हो बाता है क्योंकि ऐसा हो सकता है कि वो आदमी बोले कि मिल को थोड़ा टाइंग दे दो लेकिन आपको उसके कोशिर हैंलिक करनी है उस समय। टेबल पे उसकी कोशिर हैंलिक करनी है, कोशिर हैंलिक पे मैं आ रहा हूँ। कब कब करना है लेकिन मैं कोशिर हैंलिक पर भी आ रहा हूँ। होती है कोशन हेंडिंग मैं भी बताऊंगा लेकिन उस समय अगर क्लोजिंग नहीं होती है और आप उसको टाइम दे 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 विस्टाव को फोलो अप ओन फोन और इलाइट इन अबरोड़। याइलाइट इन आप ड़िवाग न बताइट इन अबरोड़ ड्रवच्ट seriously प्राइस्टिति आपने पराइसिंग परेंग आपिक देख पाइस है। कर दो कि दुट है कि कर दो जो को कि दूए प्र हाँ क एड़ को सांग्य आड़ इंच एड़ जड़ को जब अड़ कोुट है निए टो फिछेग प्रहोई जो जटेकर भड़ कि दूए इसरेगा है तो उसको ये मुझ बोलो कि जब वो आनमी फॉल आफ के लिए आए जब आफ फॉल आफ करो उसका तो उस समय टेबल पे ये मत बोलो कि सर फॉम बढ़ दो टेबल पे सिरफ इतनी बात बोलो कि सर जस्ट फॉर इंफॉर्मेशन के लिए है चाहिए अच्छा है उसने बढ़ लिया है हमने तो बढ़ा नहीं हाज तक कहा लिखा है फॉर्चेस सर्विस पॉछेस फॉंग हो सकता है मना कर दे तो उस समय आप सिरफ उसको पूछ कर सकते हों ज्ब्हातो जो इतनी इंफॉर्मेशन के लिए चीए इसमों कौन सा हम लोग कौन सा पूछ कर रहें है जब इंफॉर्मिशन आगी तो साइन कराने की क्या जूरता आपको बले बताओ हमारा काम इंफॉर्मिशन लेना है साइन कराना थोड़ी है जब इंफॉर्मिशन आगी आपके बास तो साइन कराने की क्या जूरता आपके बास आपको तो information चीए ना follow up करने के लिए, उस समय sign करवाने की चुड़ता ही कहां से? हमें क्या चीए mostly, number है हमारे पास, नाम है हमारे पास, हमें तो address चीए हमें तो क्या चीए सर, address, उस समय sign करवाने की तो चुड़ती नहीं है ना? और फिर से वही बात, आप और लोग नहीं करते हैं, बिल्बल ठीक बात है? आप क्यों नहीं करते हैं? वो आपको डिबेड़ करता है, वो आपको डिबेड़ करता है, मैं तो सिर्फ तरीका बता रहा हूँ किस तरह से आप उसको बरवा सकते हो, right? इस एज़ी कि आप इसको फोर्म को ये बोल के बरवाले की जस्ट रही कि इंफरमिशन निकले चीए, अगर उस समय क्लोजिंग नहीं हुई है तो, अगर उसी समय क्लोजिंग हो रही है, क्लोजिंग करने का सबसे सही तरीका है जब आप सेमिनार के बाहर होते हैं, या जब ए जब अप किसी भी, प्लैन के बाहर होते हैं, जैसी आप प्लैन से निकलते हैं, फ्रॉसिंग कने है सबसे सही तरीका होता की लेपटोप को टूए हुस के आगे, लेपटोप खुल के इंफरमिशन शेयर करते रहू, इंफरमिशन शेयर करते रहू, इसको गillesा डेले हो जिनके पास नहीं है वो खरीद दो जिनके पास नहीं है वो खरीद दो सर आप जो भी बात मिरे को बता रहे हूं यह ऐसी चीजे जिसका solution तो आपके पास है मिरे पास इसका solution आपके पास है राइट क्योंकि लैक्टप खोलके ना आनमी को comfortable feel होता है अब मैं closing के कुछ तरीकों पर आ जाता हूं सबसे पहली चीज क्या है कि हम उस इंसान से जब हम closing कर रहे होते हैं फिर मैं आगे बनाओंगा जब हम closing कर रहे होते हैं तो हम उस इंसान से सवाल क्या पुछते हैं भाई अच्छा लगा नहीं लगा अच्छा लगा नहीं लगा बढ़िया लगा नहीं लगा यह सबसे गलत सवाल है आपका पूछने का यह सबसे गलत सवाल है अच्छा लगा नहीं लगा बढ़िया लगा नहीं लगा मतलब आप पहले ही जियून कर रहे हो कि उसको अच्छा नहीं लगा होगा तब ही तब पूच रहे हो ना तब ही तब पूच रहे हो ना आपको पहले क्या जियून करना है कि उसको अच्छा लगा आपको क्या जियून करना है कि उसको अच्छा ही लगा है इसलिए आपो उसे क्या पूछना है सबसे पहली लाइन सबसे पहला सवाल और भाई सबसे अच्छा क्या लगा उसे क्या पूछना है सबसे अच्छा क्या लगा ये क्लोजिंग का सबसे पहला पुश्चन है सब मतब वो टिप है ये नहीं पूछने का है कि कैसा लगा ये नहीं पूछने का है अच्छा लगा नहीं लगा उससे ये पूछना है कि सबसे अच्छा क्या लगा क्योंकि मैं जून कर रहा हूँ कि वो उसको अच्छा ही लगा है मतलब नेगटिव चीज आप क्यों Зून करोगे पहले बार आपने उसको close करना है या आप भी prospect बन क्या है हो अगर आप भी नेगटिव चीज बोलोगे तो वो तो और नेगटिव चार्ड़ कोना नेगटिव चीज बोलेगा आपको क्या बोलना है सर भाई सबसे अच्छा क्या लगा ठीक है रज़त नामना आपका रज़त ठीक है सबसे अच्छा क्या लगा अब जब आपने बोला सबसे अच्छा क्या लगा तो आदमी क्या बोलेगा एक बंदा कोई भी एक शिवानी जी आप क्या बोले आर tofu मैंने बोला सबसे अच्छा क्या लगा है तो जिघर वह लिए बाति तो यह इन चीज हो को अच्छा बताना टहारी दाव्य कि समीर कि अच्छा ने आ प्रच्पलब की शन्माराइब प्रच्च मार गनाव्ट पर्चेट रखा इंटिर्दीर्ट के अढ़ एंट गनाविट। Summarize the balance Good things about the project सबसे पहली चीज़ क्या थी पारस क्या थी पहली लाइंग सबसे अच्छा क्या लगा दूसरी लाइंग Summarize the balance Good thing about the project इसको बोलते है Summarize closing का पार्ट है तीन तरह की closing होती है एक होती है Summarize closing एक होती है Assumption closing एक होती है Hassle closing यह Summarize closing का पार्ट है Summarize closing सबसे अच्छा क्या लगा भाई पैकेज बोल अच्छा लगा और भाई बिसनस दे कितना बढ़िया है क्या जबर्दस बिसनस है भाई तस जारे में कौन सा बिनने शिरू हो रहा भाई ना केले की जड़ी आती है क्रौन का बोखाता है मातर 10.000 बिसनस शिरू हो रहा देख इसी बिसनस इस 10.000 बिसनस के लुग इस डंड़ पास कटने लोग कितना पैसा समाता है बारी बोलता है business बढ अच्छा है अरे यार business बढ़िया है तो start कर अब क्या similarize को किसवे business बढ़िया है तो start कर ठीक हम डी अब उसको summerize किया और उसके बाद उसके बाद क्या बोलोगे आप Knock हो संब difference है हां बात रहोगी रहे हैं है मैं मैं अब से अब सीव इतनि है कि भाई अब तो बता पेमेंट्ट से करें या कैसे कि यूद्ट केर सकते हो पेमेंट गार्ट से और कैसे चैप की जगा मत यूज stick जगा पोच सकते हो payment card से करेगा या कैसे payment card से करेगा या कैसे हाँ जी है सब कि नहीं बस इतना भूच्छा को जो बोल रहा हूं payment card से करेगा या कैसे बोट लोग तो ऐसा बोलें कि अच्छा अधाय तो अगल आपको बताऊं तो मैं जब मैं आज की डिर्ट में कें ट्राइपा नेकिवां ड्राइपोर्ट क्यों नेस नियुक्ति हैं जब मैं ट्राइपोर्ट बताता हम तो में तो अधर को आपका मेन कोड है, right? इस इन मेन कोड. आख के रिचे दो कोड है, A और B. कि हमने लेंस से पहले वादा किया था कि हम ट्राइपोड समझाएंगे A and B दो कोड़ है था आपके पास अच्छा कितने लोग हैं जिनके पास सिंगल आईडी से जिन्नोंने स्टार्ट किया हुआ A and B are the basic foundation of this business A and B are the basic foundation of this business क्यों? कल को आप किसी C को लेके आओगे तो कहां लगाओगे या तो A के नीचे ना? B के नीचे कल को किसी D को लेके आओगे तो कहां लगाओगे A के नीचे या B के नीचे मतलब जिन्दकी पर जो भी काम करोगे आप या तो A के नीचे करोगे या B के नीचे तो A और B किसी को भी देना ने चाहिए, अपने पास रखना चाहिए, हमारे बिजनस में तो वेर्ड भाशा में ये भी बोला जाता कि A और B तो अपने बात को भी देने चाहिए A and B are the most important positions for your business to expand your business अब suppose करता हूँ कि शुरू मैं आप बोलते हो कि चलो यार मैं A code से start कर लेता हूँ, single code, main code, मैं M से main code, suppose करो मैं main code से start कर देता हूँ तो कुछ समय बाद जो मैं इनको पैसा आएगा, तो मैं A code ले लूँगा, मतलब कि इस position में ये A और B आपके पास अपकी, A और B आपके पास, नहीं है, अब आपने क्या किया, आप 20 ID लेके आएगे, 20 ID, लाज़मी है कि पेर बटने से पैसा आएगा, ठीक, तो आप 10 इदर लगा देंगे, 10 इदर लगा देंगे, 10 पेर का 900 पर आजाएगा आपको, तो 9,000 पर आजाएगा, क्लेर सब्सक्राइब को डाउट तो नहीं है, 20 ID लाया, 10 इदर लगाई, 10 इदर लगाई, 9,000 पर आगया, मोटा-मोटा 900 कर रहा हूं, मैं टेक्स लेक्स निकार रहा, मोटा तो आपने सब्सक्राइब अब एक ID और ले लगता हूं, तो आदमी क्या करेगा, आदमी एक ID और लगा देगा यहां पर, में, अब अगर यहां पर रहती, तो एक साइड इसकी ओटमेटिकली काम हो गया होता, क्योंकि में कोट पर जब काम कर रहा है, तो सारा काम इनके नी अब दोनों साइड करना मड़ेगा, समय में आ रहा है सार, समय में आ रहा है, अच्छा कितने लोगे पाद ट्राइपट है, उसके काफी लोगे पास है, तो अब मैं क्या करता हूं, आप इसमें से एक से, पहले मैं आपको लोजिकल बता रहा हूं, फिरना आपको प्रैटिक अब मतारों लोजिकल, मन्तों की पैसा जाधा कैसे आता है, लोजिकल का मतलब तो यह होना की पैसे जाधा आता है, तो आपने, अब एक सेड चलेगी फास्ट, एक सेड चलेगी स्लो, क्योंकि इस बिजनस के तीन फेस है, पहला फेस है एक्टिव फेस, काम करोगे पैसा जैसे कि हर बिजनस में आता है, जैसे कि हर दुकान वाले को आता है, जैसे कि हर जोग वाले को आता है, जैसे कि हर डॉक्टर को आता है, जैसे कि हर फ्रेंचाइसर को आता है, एक्टिव फेस, काम करेंगे पैसा आएगा, काम नहीं करेंगे पैसा नहीं आएगा, एक्टिव कि आपको किसी के भी काम करने से पैसा आ सकता हो सकता इसके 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 मतलब कि अब आपकी इंकम अब आपकी इंकम आपका स्ट्रॉक्चर अब आप बेंट्रोल नहीं कर सकते हैं अब आपने structure वो खुद control नहीं कर सकते हैं अब या तो यह अच्छे लोगों अब यह नहीं मिले तो यह बागएगी इस जैड अच्छे लोग मिलेगे तो यह तेज भाग जाएगी इस सेड़ भाग जाएगी तो यह जो बाएगी सिंपल राइट तो लेबरेज फेस में आके इसमें से एक साइड फास्ट चलती एक सैड़ स्लो मैं एस्यूम करता हूं यह फास्ट है यह लो है ठीक है सर्में एस इसको कर देता हूं थोड़े सा फास्ट इसको कर दिया स्लो थोड़ा और लंबा कीज़ दिया है हम मैं दुबारा से लेके आया हैं बीस आइडी हम मैंने क्या किया मैंने यह दोनों कोड मेरे पास थे तो मैंने यह तीन चार पांच छे साथ आड़ नो तस गया नबारा तस आप दो साथ इस आइडी हम गादी अब एक सैड़ तो बी के काम हो चुका था तो बी को दूसरी सैड़ बीस आइडी लगाने से कितने प्रेयर का चेक बनेगा क्या दस प अब अच्छी बात यह है कि यह जो भी साइडी लगी यह मेंड कोड के भी राइस एड में लगी जो कि स्लोवर साइड थी तो मेंड कोड को भी कितना पैसा आज़ा सर अधारा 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 मतलब कि यह पैसा वीस पेर का पैसा बी को भी आया यह बीस पेर का पैसा मेंड को भी आया तो मतलब कि अठारा और अठारा आपको कितना पैसा आज़ा सर चंटिस हजार अकर सिंगल कोड होता तो इतना कमाते है नो आजा रख डाट is the only reason you need to have a tripod और this is just a beginning यह तो मनें बिगिनिंग बताईए शरुवाद बताईए यह गैप बढ़ता चला जाएगा मेरे को अब तक इस बिजनस में जो मेन कोड पे जो पैसा है वो तकरीबन और तकरीबन 33 लाग के आज सपास है लेकि मेरे टोटल इंकमर 64 लाग 64 लाग मेन कोड मेन कोड और बाकी के कोड मिला यह गैप बढ़ता चला जाएगा बढ़ता चला जाएगा आज तो यह वो सकता चुपे 19,540 रुपे एक्स्ट्रा 9,770 9,540